दुनिया में होने वाली क्रांति का कारण महापुरुषों को दिखाई देता है। जैसे ग्रह नियमित रूप से घूमते हैं, वैसे ही क्रांति के बारे में भी है। बात इतनी ही है कि हम उन नियमों और कारणों को नहीं जानते, इसलिए यह अकस्मात हुई ऐसा मानते हैं। मेरी मनः स्थिति गाड़ी के नीचे चलने वाले कुत्ते सी नहीं है। मुझे अपनी मर्यादा का भान है। मैं तो रजकन हूँ। रजकन का भी ईश्वर के जगत में स्थान है। यदि वह कुशला जाना कबूल कर ले तो। करता धरता तो वह बड़ा कुम्हार ही है। वह जो काम चाहे मुझसे ले। हार भी उसी की होगी और जीत भी उसी की। इसीलिए हमारे हारने का सवाल ही नहीं है। अथवा यूं कहें कि हम तो सदा के लिए हारे हुए हैं। आप मेरी रक्षा करने का यत्न न करिए। हम सबकी रक्षा करने वाला तो अनंत बाहु है। आप विश्वास रखिए कि जब मेरे दिन पूरे हो जाएंगे तब दुनिया का मशहूर से मशहूर हकीम भी मेरे और ईश्वर के बीच में खड़ा नहीं हो सकेगा। जब मैं अपनी तमाम सीमाओं और अपने अज्ञान की बात सोचता हूँ तो मेरा मन घोर निराशा में डूब जाता है। लेकिन यह विचार और अनुभव करते हुए मैं फिर ऊपर उभर आता हूँ कि यह तो मेरे अंदर बैठा भगवान है जो मुझे चला रहा है और अपने साधन के रूप में मेरा प्रयोग कर रहा है। वह मुझे ठीक समय पर ठीक शब्द सुझा देगा, किंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि मुझसे कोई भूल नहीं होगी। लेकिन मैं ऐसा मानने लगा हूँ कि भले ही हमारा घमंड तोड़ने के लिए ही क्यों न हो, ईश्वर हमसे जानबूझकर गलतियां कराता है।